तो हलो गाइज हम लोग आ गए हैं पटना के मोईनी लोग के स्टेडियम में रंजी ट्रॉफी देखने के लिए हमार साथ कुछ दोस्तों भी आये हैं साथ में हम लोग आये हैं चलिए आप लोगों को देखाते हैं पटना के मोईनी लोग के स्टेडियम का नजारा कितना भरा हुआ है पब्लिक से लोग दर्सक इतना देखने आए हुए कि हर तरफ इहर जो है पुरान पहले scoreboard हुआ करता था लेकिन अभी इसकी मरम्मत के जरुरत है और बिहार सरकार को इसको मरम्मत कराना ही चाहिए क्योंकि प्रियक्टर सुधरते हैं तभी केार मतलब किसी वी राजी का अर्त वह सधरता है तो देखिए वह कैमरी लग हुआ। अप लोग देख सकते हैं और उधर गितकर जो हमारे किर्केटर किर्केटर रहे हैं और आप लोग को बता दे कि मसहूर किर्केटर रहाने tääर और बिहार से श्कृबल है सक्रिबुल हैं वह भी कहल रहे हैं तो बहुत ही सांदार मेंच होने वाला है तो आप लोग कहीं से जरूर देखने आये और क्यूंकि ये भी हार का आएगा तब तो दाउन रोसम होगा आप लोग दिखिए और उन लोग के मतलब जरूरा आईये बिहार में देखने के लिए देखिए बॉलिंग कर रहे हैं जो आप लोग कर लिए यह दो अधर देखाते हैं बहुत हैं और प्लेयर लोग लगा हुआ था और ऐसाने कि हर रोज भीड़ लगा हुआ रहता है और आप लोग जरूर आए कहीं का भी हो तो जरूर आए और देख सकते हैं कितना नजारा है पूरा लोग भरा हुआ है मतलब ठंडे का मौसम है तो दूब का भी परवार नहीं है कोई टेंसन नहीं है देखे तो ऊर्थए ववाश्चा सिद्धरेगा कि टी ब्रेक मतलब होने, करके बाद प्रेक ब्रेक होने के बाद फिर भाहारने के लिए ँपहले से पुरा ववाश्बता होना चाहिए यार लेकिन वह फिर भी बहुत अच्छा है जो कोसिस रहा या फिर जो रंजी ट्रफी हो रहा है वो भी बहुत बेहतरीन है आप लोग जरूर देखने के लिए मैं मार बार इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि होसला इफजाई के लिए आप लोग को आना जरूरी है और बहुत सारे भाई लोग दोस्त लोग सभी लोग आये हुए हैं बहने लोग भी आये हुए हैं तो सभी लोग आये मेरे भाई